हेलो जी, नमस्ते। मैं बबीता आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो देखिए, आज बनाने वाली हूँ मैं चिकन काली मिर्च। तो इसके लिए मैंने 700 ग्राम चिकन ले लिया है। तो सबसे पहले आइए हम चिकन को मैरिनेट करते हैं। तो देखिए, मैरिनेट करने के लिए मैंने ये एक चम्मच नमक लिया है और एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच ये छोटी चम्मच नींबू का रस है। अब अच्छे से इसको मिक्स करना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो जो भी नमक से जो भी पानी होता है एक्स्ट्रा वो निकल जाएगा। तो देखिए, अब 20 से 15 से 20 मिनट के लिए मैं इसको ढककर रखने वाली हूँ। तो आइए, यहाँ पर दो बड़े प्याज, 20-25 काजू, छः हरी मिर्च और 20-25 लहसुन का लिया और ये अदरक, दो इंच अदरक ले लिया मैंने। तो सबसे पहले देखिए, मैंने ये तीन चम्मच तेल डाल दिया है कढ़ाई में। और तेल गरम हो चुका है। उसके बाद देखिए, सबसे पहले मैं इसमें प्याज छोड़ने वाली हूँ और प्याज के साथ साथ मैं इसमें अदरक भी फ्राई करने वाली हूँ। थोड़ा सा गोल्डन करना है इसको, ज़्यादा प्याज नहीं भूननी है। ज़्यादा प्याज भूनेंगे तो थोड़ा कड़वाहटपन ग्रेवी में आ जाता है। और उसके बाद ये मैंने लहसुन की जो कलियाँ थी वो भी और हरी मिर्च भी ऐड कर दी हैं। अच्छे से इनको फ्राई करना है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। देखिए इस तरह से रेसिपी को ये बनाना। अब देखिए काजू भी मैंने छोड़ दिए हैं। अब काजू को भी मैं थोड़ी देर के लिए फ्राई करूँगी। काजू भी लगभग फ्राई हो चुके हैं। तो एक मिक्सी के जार में मैं इनको निकालने वाली हूँ। एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। तो देखिए मिक्सी के जार में मैंने इनको निकाल लिया है और ठंडे करके इसको पीस लेना है। तो देखिए ये मैंने पीस लिया है। अब पाँच से छः चम्मच ऑयल छोड़ दिया मैंने। उसके बाद जो कुछ खड़े मसाले, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, सफ़ेद इलायची और ये तेज़पात के पत्ते। और देखिए मसाला हो चुका है फ्राई और उसमें मैं चिकन फ्राई करने वाली हूँ, जो मैरिनेट करने के लिए छोड़ दिया था। तो देखिए एक साइड से हो चुका है, अब साइड चेंज कर दी है ये मैंने। अच्छे से चिकन को पकाना है।
तो देखिए साइड चेंज करके ये चिकन हमारा पक चुका है। तो अब जो जो पेस्ट बनाया था हमने अदरक लहसुन का, वो इसमें ऐड करने वाली हूँ मैं। ज़्यादा देर नहीं भूनना है, पाँच मिनट मसाले में इसमें फ्राई करना है, क्योंकि प्याज ऑलरेडी पहले से ही भुन चुकी है। तो देखिए यहाँ पर मसाला भुनने लगा है, जो मसाले ने जो ऑयल है वो छोड़ना शुरू कर दिया है। इसका मतलब मसाला भुन के रेडी हो चुका है। तो इसमें मैं देखिए दही ऐड करने वाली हूँ। 700 ग्राम के लिए मैंने 400 ग्राम दही का इस्तेमाल किया है। अच्छे से इसको चलाकर पका लेना है और गैस को मैंने मीडियम पर रखा है, गरम नहीं, ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं रखा है, क्योंकि जो ये दही होती है वो फटने का भी डर रहता है। और देखिए अच्छे से उबाल आ चुका है और इसी में मैं चार छोटे चम्मच क्रीम ऐड करने वाली हूँ। तो देखिए क्रीम डाल दी है मैंने ये चार चम्मच और उसके बाद ढककर मैं इसको 10 मिनट के लिए ढककर चिकन और दही क्रीम को पकाने वाली हूँ। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, अब देखते हैं। अब कुछ मसाले मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। एक चम्मच काली मिर्च और ऊपर से ये नमक स्वाद के अनुसार, नमक थोड़ा ही डाला है, नमक पहले भी डाल दिया है सब्जी में। और ये गरम मसाला, गरम मसाला भी डाल दिया है। अब देखिए अच्छे से इसको मिक्स करना है और ये अच्छे से मसाला, नमक और काली मिर्च मिक्स हो गई है। और देखिए अब आठ से दस मिनट के लिए मैं फिर इसको ढककर पकाने वाली हूँ। तो देखिए दस मिनट हो चुके हैं, देखते हैं। तो जो ग्रेवी थी उसने तेल छोड़ना शुरू कर दिया, इसका मतलब चिकन हमारा बनकर रेडी हो चुका है। देखिए सारी जो ये ग्रेवी है, सारा जो ऑयल है, तेल ऊपर आ चुका है। और देखिए हल्के हाथ से चलाकर देखने पर ये पता चल रहा है कि हाँ चिकन पूरी तरीके से पक चुका है।
तो आइए ठंडा करके इसको सर्व करते हैं। तो अगर आपको हमारी ये डिश पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe ज़रूर करें और एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरह से chicken बनाना। तो देखिए आज का chicken बहुत ही टेस्टी बनने वाला है और बहुत ही अच्छा स्वाद लगने वाला है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें।